शनिदेव, आप देख रहे हैं शनिदेव यहाँ पे लिखा हुआ है और आपके सामने यह एक चार्ट लगाया है। यहाँ पे ग्रहों की दृष्टि की बात कर रहा हूँ। मोटा मोटा आप सभी को पता है कि शनिदेव की जो दृष्टियाँ होती हैं, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। आपको यही पता होगा कि शनिदेव की एक तीसरी दृष्टि होती है, एक सातवीं होती है, एक दसवीं दृष्टि होती है। ठीक है जी, बाकी आपको नहीं पता। देखिए, लेकिन शनिदेव तब भी खेला कर जाते हैं। ना केवल शनिदेव, जितने भी ग्रह मैंने आपको बताए हैं, ये देखिए बुध के बारे में मैंने बता चुका हूं, आपको बृहस्पति के बारे में बता चुका हूं, तो यह ग्रह कुछ स्पेशल दृष्टियां भी डालते हैं जिसे हम कहते हैं चरण दृष्टियां। देखिए यहाँ पे पहले चरण में तीसरी दसवीं होती है, दूसरे चरण में पाँच और नौ होती है, तीसरे चरण में चार और आठ होती है और चौथे चरण में सात। तो मतलब इन दृष्टियों के अलावा इन घरों को भी अपने स्थान से ग्रह जो हैं वो देखते हैं। मान के चलते हैं, मान लीजिए आपका ये चार्ट है, आपका ये चार्ट है और इस चार्ट को हम लेकर चलते हैं और इस चार्ट में मान लीजिए शनिदेव कुंडली के इस वाले घर पर बैठे हैं, ये शनिदेव यहाँ पर बैठे हुए हैं। ठीक है जी। अब शनिदेव यहाँ से जब भी दशा अंतरदशा आएगी आपके ऊपर शनिदेव की, या शनिदेव गोचर में यहाँ पे आएंगे, तो शनि अपनी, फॉर एग्जाम्पल आप अपनी आंख बंद कर लीजिए, आंख खोलिए, आंख खोलेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ आपको हल्का सा इस साइड दिख रहा है, हल्का सा इस साइड दिख रहा है, आंख के ऊपर हल्का उस साइड, हल्का नीचे की तरफ से। तो यही चार दृष्टियां हो गई, चार चरण हो गए। तो पहले चरण में शनिदेव तीसरे घर को देखेंगे, यहां से काउंट करना एक दो तीन, ठीक है जी। फिर दसवें घर को देखेंगे, यहां से तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ठीक है जी, दसवें चरण में हो गया। आगे बात समझ में आइए। उसके बाद शनिदेव दूसरे चरण में पांच और नौ दृष्टि देखेंगे, तो तीन ये हो गया, चार पांच, तो शनिदेव की एक दृष्टि यहाँ पे पड़ी पांचवी, ठीक है जी, छठी सातवीं आठवीं नौवीं दृष्टि शनिदेव की यहाँ पड़ी। बात आ गई आपको समझ में। आइए तीसरे चरण की बात करेंगे तो शनिदेव की चौथी और आठवीं दृष्टि भी होगी, तो लग्न पे भी शनि की एक दृष्टि पड़ गई, एक दो तीन चार सात यहाँ पड़ रही है तो आठवीं यहाँ पड़ जाएगी, ठीक है जी। और शनिदेव की एक पूर्ण दृष्टि होती है जो सातवें घर पर पड़ती है। नोट कर लिया आपने। मैंने क्या बताया कि शनिदेव जहां बैठेंगे वहां पे तो आपको सौ प्रतिशत का रिजल्ट देंगे ही देंगे, और जिस सामने वाले घर का भी सौ प्रतिशत देखेंगे, ठीक है जी। और यहां पे देखिए तीसरे भाव को भी ये सौ प्रतिशत एक्टिवेट कर देंगे, ठीक है जी। और दसवें भाव को जी, सातवां आठवां नौवां दसवें भाव को भी सौ प्रतिशत रिजल्ट देंगे, ठीक है, नोट कर लिया। बाकी भावों को, बाकी भावों को जैसे तीसरे को, तीसरे भाव और दसवें भाव को, जो दसवां भाव होगा इसमें पच्चीस प्रतिशत एक्स्ट्रा इफेक्ट दिखाएंगे, ठीक है। पांचवें और नौवें में पचास प्रतिशत इफेक्ट दिखाएंगे, तीसरे भाव में पचहत्तर प्रतिशत इफेक्ट ये आपको देखने को मिलेगा जब जब आपके ऊपर दशा, अंतर्दशा और शनि का पीरियड चलेगा। तो ये शनि की दशा और अंतर्दशा यहाँ पे होगी। ना केवल यही, शनि अगर कुंडली के किसी और भाव में भी बैठा हो तो इन्हीं चरण से वो देखेगा। समझिए मेरी बात को, कुछ रटने वाली जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको ये याद करना है कि शनि देव की तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि के अलावा चरण में भी नजर होती है। जैसे आप कहते हैं कि आपका, फॉर एग्जाम्पल आप मान के चलते हैं भारत का प्रधानमंत्री, ठीक है जी, या फिर आपके राज्य का राज्य मंत्री, मुख्यमंत्री हो गया, चीफ मिनिस्टर ऑफ आपके स्टेट का होगा, जिस भी स्टेट के हैं। तो चीफ स्टेट जो चीफ मिनिस्टर होगा या प्रधानमंत्री होगा, प्रधानमंत्री के मान लीजिए चीफ मिनिस्टर के ऊपर सीधे नज़र है, तो क्या इसका मतलब ये नहीं है कि जितनी भी सेंट्रल एजेंसियां हैं उनके ऊपर प्राइम मिनिस्टर की नज़र नहीं है? जी हाँ, इनकी नज़र होगी। कौन सी? जैसे आपकी रेलवे होगी, आपकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गया, वहाँ पे इनके मंत्री बैठे हुए हैं, लेकिन इनकी दृष्टियाँ वहाँ पे भी पड़ रही हैं। यही चरण दृष्टियाँ होती हैं। प्रधानमंत्री डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं होंगे, डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट वो अपने ही पीएमओ से होंगे जो उनका मुख्य मिनिस्ट्री है, लेकिन बाकी समय पे उनकी नज़र होगी, उनकी हामी होना बहुत ज़रूरी है। तो इस प्रकार से हम दृष्टियां देखते हैं। चरण याद कर लीजिए, यह याद कर लीजिए, चारों चरण आपको आसान हो जाएगा। तो तीन दस, पाँच नौ, चार आठ और सात अब याद कर लेते हैं तो कहीं भी कुछ नहीं मिलेंगे। तो शनि जिस भाव में भी बैठता है आपके बर्थ चार्ट में, वहां से वह तीसरे तथा दसवें को पूर्ण चरण दृष्टि से, पांचवें और नवें भाव को दूसरे चरण दृष्टि से, चौथे और आठवें भाव को तीसरे चरण दृष्टि से और सातवें, तीसरे और दसवें, इन तीनों भावों को पूर्ण दृष्टि से देखता है। इसको आपको नोट कर लेना है। और प्रैक्टिस करेंगे तो आप आसानी से इसे प्रैक्टिस करके जी सकते हैं, प्रैक्टिस करके आपको आ सकता है। इसके अलावा अगर आपको किसी प्रकार की पर्सनल Consultation चाहिए तो आप हमारी ज्योतिष घर एंड्रॉयड ऐप को DOWNLOAD कर सकते हैं और यहाँ पे आप फ्री कोड में अगर चाहते हैं तो एक रिप्लाई आपको अवश्य साठ दिन के अंदर मिलेगा। तो आपको ये कोड शेयर करना पड़ेगा जो चेंज होता रहेगा इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पे, और धैर्य बनाकर रखना है, जैसे ही आपका नंबर आएगा आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। साथ ही साथ आप फ्री कुंडली, कुंडली मिलान, पीडीएफ सब कुछ यहाँ पे प्रॉपर्ली प्राप्त कर सकते हैं, FREE OF COST है। और किसी प्रकार की अगर आपको रिपोर्ट चाहिए या प्रश्नावली अपनी देखनी है तो वो भी आप इस ऐप से बहुत कर सकते हैं आसानी से। एक बार यूज़ कीजिए, देखिए आपको बहुत फ़ायदेमंद होगा और इसको अपने पॉकेट में बना के रखिए इस ऐप को। तो यहाँ पे मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, क्योंकि आपको मैंने शनिदेव का बता दिया है, क्योंकि मैंने ग्रहों की दृष्टि से आपको बृहस्पति का बता चुका हूं, प्लेलिस्ट सेक्शन देख लीजिए, क्योंकि मैं आपको बुध देव का बता चुका हूं और क्योंकि मैं आपको यहां पे बृहस्पति देव को प्रॉपर्ली ढंग से कवर कर चुका हूं, सूर्य देव का भी बता चुका हूं, तो यह वीडियो सारी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। इजाज़त दीजिए, जय श्री शनिदेव।